असलाम वालेकुम नाजरीन मैं सीमा शेक आपका इस्तवबाल करती हूँ अपने चैनल मुख्तली उसायखे में आज हम बनाने वाले हैं नली नहारी आए देखते हैं इसमें हमने किनकी चीजों की जरुरत लगेगी इसमें हमने आदा किलो गोश्ट लिया है जो अदले का और इस तरह नलियां मींकी हड्यां इस तरह का गोश्ट इसमें बहुत अच्छा लगता है और एक बड़ी प्याज और एक छोटी यानि तकरीबन डेड़ प्यास का हमने इस तरह से स्लाइस कर लिये हैं पांच लॉंग नहीं हैं चमच जीरा लिया है यह हमने लिया है सुठ पांड़र यानी ड्राय जिंजर पांड़र मजंक का पेष्ट लिया है एक छोट चमच हमागी हैं जा और यह मिर्च और नमक यह मैं आपको फिर वाज़ कर दूं कि मिर्च और नमक जो है आप अपना जो यूज करते हैं उसके हिसाब से ही लें क्यूंकि जो हम बताते हैं वह हमारे यहां जो हम यूज करते हैं उसकी तेजी उसके हिसाब से बताते हैं तो आप जो मिर्च यूज करते हैं उस हिसाप से ही आप मिर्च लें और ये है हमारा धनिया पाउडर ये हमने दो चमज लिया है नमक आप जाएके के हिसाप से अपना डाले और ये में है आटा ये हमने दो ये यानि इतने बड़े चमज से दो भर के आटा हमने ले लिया है ये गेहूं का आटा है जिसे हमारे न अब हम इसमें सबसे पहले डालेंगे गरम मसाले हम थोड़ासा थोड़ासा कलर आने देंगे थोड़ासा फ्राइब होने देंगे अब इसमें शामिल करेंगे हम स्याग प्यास को हमें बहुत अच्छा सा कलर लाना है अच्छा पूरा गोल्डन सा कलर अच्छा तो फिर हम गोज इसमें डालेंगे इस तब अच्छे से इसको चला चला कर अच्छे से फ्राइब करें यह तो हम रेडी मेट मसालों की भी नहारी बना लेते हैं लेकिन यह स्पेशल मसाले हैं घर के मसाले हैं घर की बनाई हुई चीजे और घर के मसालों की बात ही बहुत अलग होती है और बहुत लजीज बनती है यह नहारी आप इसको जरूर बनाईएगा करेंगे यह हमारी प्याज अच्छे से गोल्डन हो जाए प्याज नाजरीन बहुत अच्छे से हमारी गोल्डन हो चुकी है अब हम इसमें गोश्ट आट कर देंगे नमक भी में डाल देंगे जिसे हमें बहुत अच्छे से गोणना है ताके जो गोश्ट का पानी भी हो फुश्ट हो जाए कम से कम दो तीन मिनाट तक आप इस तहां पासपेश को अच्छे से गोने ताके जो गोश्ट की स्मेल है वह अच्छे से निकल जाए अब इतने अद्रक लश्ण दालेंगे अब इतने अद्रक लश्ण दालेंगे अधरी रिष्ट करिके साब अच्छे से प्राइब करें अब इतने करके सारे मसाले इतने शामिल कर देंगे लाल मिल्च का पाउडर अधनिया गयाश के पुलिष स्लो कर देंगे खलवी पाउडर गरम मसाला सोट का पाउडर और सौफ थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे पानी पाउड का पादा कब जितना और इसे हमें अच्छे से इतना भूनना है कि इसका जो है मसाला और अलग हो जाए रूट मैं ही बस बूं के फिर इसमें पानी डलके इसे रडी करते हैं बार में इससे भूनना नहीं होता है तो जितना भी है एक ही बार में हमें अच्छे से इसको भूनना है जो भी कच्छा पन है या जो भी स्मेल है गोच की वो चले जाना चाहिए और मसाले का भी कच्छे पन की स्मेल नहीं आना चाहिए इस बात का आप बहुत ध्यान रखें है नाजरीं किसे हमें बहुत अच्छा प्राइ करना है थोड़ा सा पानिया डाल देंगे ताकि मसाला तो देखिए नाजरीं बहुत अच्छे से हमारा मसाला भुन चुका है और ऑईल इसमें अच्छे से उपर आ गया है इसको हमने डबल टाइम भूना है ताकि इससे मसाले से कच्छा पन चला जाए अब हमें इसमें यह जो आटा रखा हुआ था इसको हमने एक बड़े बाव इसे हमने पानी में घोल लेना है पतला कर लेना है बिल्कुल इस तरह से कि इसमें लंप्स नहीं रह जाए नहीं तो बैतर है कि इसको पतला करके आप चान ले इसे हम मिक्स करके चान लेते हैं नाजरीन आटे को हमने चान दिया है एकदम पतला करके ताके इसमें कोई भी लंप्स नहीं रहे इसको हम इसमें शामिल करेंगे आटा डलते ही इसमें गाड़ापन आने लगता है तो आप इसमें करेंगे कि इसमें हम डालेंगे बहुत सारा पानी की इतना पानी कि इतने पानी कि गोष्ट जो है इसके उपर तक आजाए इतना पानी हमें इसमें जालना है ऐसना इसको हमें इतना गलाना है जिसेंहा अपना रोज नर CMD गलाते हैं अब हम इसका नमक जो है. इसको टेस्ट कर लेंगे. नमक और मिल्च अगर आपको कम लगती है तो आप इस में और डाल सकते हैं क्यूंकि इतना पानी दला है और आंटा डला है. नमक थोड़ा सा कम है. तो नमक हम इसमें शामिल कर देंगे. मिल्च बिल्pping सही है. तो हम कुकर का डख्म लगा देंगे और इसको हम 20-25 मिनट तक एक सीटी बोलने के बार स्लो करके 20-25 मिनट तक हम इसको बनाएंगे और उसके बाद जब इसको हम खोलेंगे तो यह पॉफेक्ट रेडी होगी हम इसे डिश आउट करके बताएंगे तो लीजे नाजरीन यह हमारी बेहतरी लजीज सी नहारी रडी है इसे आप हरे मिर्च बारी कटी हुई अधरप और हरे धनिये के साथ गार्निश करें और नीबू के साथ सर्फ करें यह तंदूरी रोटी से बेहत लजीज लगती है आपको अगर मेरी यह रेसिपी पसंद है तो आप इसको जरूर लाइक करें शेयर करें और सबस्क्राइब करें नेक्स रेसिपी के साथ सीमा शेक आपकी खिदमत में फिर हाजिर होगी अल्ला हाफेज